Bihar Daroga Mains की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो यह ज्ञान बिंदु के द्वारा सेट निकाला गया है, ये आपको ज़रूर देखना चाहिए। इसमें आपको 10 जीके जीएस का सेट होने वाला है, 10 आपका हिंदी का सेट होने वाला है और 5 इसमें प्रीवियस ईयर का सेट होने वाला है। 10 जो जीके जीएस का सेट है वो चैनल पे करा दिया गया है। अभी हिंदी का सेट नंबर 3 चल रहा है और टोटल सेट 13 नंबर सेट चल रहा है। इसके पूरे वीडियो को देखना चाहते हैं तो चैनल पे विजिट कीजिए। चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में bihar Daroga Mains का एक सेक्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके इसके प्रीवियस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो नंबर 13। स स स ह कौन से व्यंजन कहलाते हैं? फर्स्ट का आपका उत्तर हो जाएगा सी, संघर्षी व्यंजन कहलाते हैं। हिंदी में कुल कितने वर्ण हैं? दो का आपका उत्तर होगा सी, बावन है। हिंदी में कुल बावन वर्ण है। उसके बाद निम्न में से किस शब्द में द्वितत्व व्यंजन है? तीन का आपका उत्तर हो जाएगा डी, बिल्ली द्वितत्व व्यंजन है। ज्ञ वर्ग किन वर्णों के संयोग से बना है? चार का आपका उत्तर हो जाएगा बी, ज प्लस य, ये दो शब्दों के संयोग से बना है। स और र के संयोग से निम्न से कौन सा वर्ण बनेगा? फाइव का आपका उत्तर हो जाएगा सी, स्र बनेगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। सिक्स का आपका उत्तर हो जाएगा डी, ज्येष्ठ, जो कि शुद्ध वर्तनी है। उसके बाद नेक्स्ट शुद्ध वर्तनी के इसमें भी चयन करना है। सेवन का आपका उत्तर हो जाएगा डी, शताब्दी, जो कि शुद्ध है। शुद्ध वर्तनी इसमें भी चयन करना है। एट का आपका उत्तर हो जाएगा सी, श्रृंगार, ये शुद्ध वर्तनी है। इसमें भी शुद्ध वर्तनी आपको नाइन्थ में भी चूज करना है। नाइन्थ में आपका उत्तर हो जाएगा बी, सचितानंद, ये शुद्ध वर्तनी है। दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। दस का आपका उत्तर हो जाएगा ये कुआं, जो कि शुद्ध वर्तनी शब्द है। उज्ज्वल, नीचे दिए गए शब्दों का संधि का विकल्प चुनिए तो आपका हो जाएगा उज्ज्वल का आपका संधि कौन सा हो जाएगा? ग्यारह का आपका उत्तर हो जाएगा बी, व्यंजन संधि, यानी उज्ज्वल इसमें व्यंजन संधि होगा। यह वीडियो सीरीज आप सभी को कैसा लग रहा है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। महर्षि, ये कौन सा संधि है? बारह का आपका उत्तर हो जाएगा ए, स्वर संधि है। निसंदेह कौन सा संधि है? तेरह का आपका उत्तर हो जाएगा सी, विसर्ग संधि है। निराशा, ये कौन सा संधि है? चौदह का आपका उत्तर हो जाएगा बी, विसर्ग संधि है। उन्नति, ये कौन सा संधि है? पंद्रह का आपका उत्तर हो जाएगा बी, व्यंजन संधि है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। अब इसमें आपको विलोम शब्द चुनना है। अनादर का विलोम क्या होगा? आदर। अभिज्ञ का विलोम क्या होगा? डी, अनिभिज्ञ। उसके बाद है अथ, अथ का आपका विलोम क्या होगा? अठारह का ये होगा इति।
करुण का विपरीतार्थक क्या होगा? उन्नीस का एक निष्ठुर। रिजु का विपरीतार्थक क्या होगा? बीस का आपका उत्तर हो जाएगा सी तिर्यक। उसके बाद निम्नलिखित प्रश्न में एक मुहावरा या लोकोक्ति दी गई है, इसका सही अर्थ चुनना है। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू, 21 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, अपनी प्रशंसा स्वयं करना उसका अर्थ होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। उल्टी गंगा बहाना, इसका क्या अर्थ होगा? 22 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, प्रतिकूल कार्य करना। अपनी खिचड़ी अलग पकाना। 23 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, सबसे अलग रहना अर्थ होगा खिचड़ी पकाना का। धूप में बाल सफेद होना, 24 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, अनुभवी जीवन बिताना। कमल तोड़ना, 25 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, अनूठी उक्ति लिखना। सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है, 26 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, कमला। कमला सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है। भुजंग का पर्यायवाची शब्द नहीं है, 27 का आपका हो जाएगा बी, गरुड़, जो कि भुजंग का पर्यायवाची शब्द नहीं है। जलद का पर्यायवाची शब्द नहीं है, 28 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, अंबर। अनुचर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, 29 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, निर्जर, जो कि अनुचर का पर्यायवाची शब्द नहीं है। चतुर का पर्यायवाची शब्द नहीं है, 30 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, देवप्रिय, जो कि चतुर का पर्यायवाची नहीं है। गिदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? 31 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, गिदड़ी, ये गिदड़ का स्त्रीलिंग होगा। वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में कौन सा कारक है? 32 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, अपादान कारक है। कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? 33 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, परिषद, जो कि स्त्रीलिंग शब्द है। नेत्री शब्द का पुल्लिंग क्या होगा? नेत्री जो कि स्त्रीलिंग शब्द है, इसका पुल्लिंग शब्द क्या होगा? 34 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, नेता, इसका पुल्लिंग शब्द होगा। निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्दों का चयन करना है। 35 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, स्थापना, जो कि एक स्त्रीलिंग शब्द है। मैं गीत गा चुका हूँ, इस वाक्य में भूतकालिक भेद इंगित करना है। 36 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, पूर्णभूत, जो कि भूतकालीन भेद है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। 37, गुड़िया शब्द का प्रयोग बहुवचन में क्या होगा? 37 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, गुड़िया। सीढ़ी के सहारे मैं जहाज पर जा पहुंचा, वाक्य में सीढ़ी के सहारे क्या है? 38 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं है। इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? 39 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, सीता ने यह कहा, यह शुद्ध वाक्य है। निम्न में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? 40 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, मैं आपके सौजन्य पर मुग्ध हूँ, ये सही कथन है। उसके बाद है दशानन, इनमें से कौन सा शब्द है? 41 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, ये गरुड़ शब्द है। निम्नलिखित में से कौन सा देशज शब्द है? 42 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, फटाफट, जो कि देशज शब्द है। चाय किस भाषा का शब्द है? 43 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, चीनी शब्द है।
निम्नलिखित शब्द युग्म में असंगत युग्म कौन है? 44 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, कमल नयन योगी, ये असंगत शब्द है। निम्नलिखित शब्दों में कौन तत्सम है? 45 का आपका उत्तर हो जाएगा, तत्सम शब्द इसमें चूज करना है। 45 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, कुकुर, जो कि तत्सम शब्द है। डंडा शब्द क्या है? 46 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, तद्भव शब्द है। इनमें से कौन सा तद्भव है, इसको छांटना इसमें। 47 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, पावस, जो कि तद्भव शब्द है। 48 में भी आपको तद्भव शब्द छांटने हैं। 48 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, डी मंजीठ, जो कि तद्भव शब्द है। निम्नलिखित शब्दों में नया का तत्सम रूप क्या होगा? 49 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, नव्य। पल पतलून शब्द किस भाषा का है? 50 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, अंग्रेजी। अंग्रेजी भाषा का शब्द है पतलून। यह वीडियो सीरीज आप सभी को अगर अच्छा लग रहा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बाल का स्त्रीलिंग होगा। 51 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, बाला। आलस्य शब्द का विशेषण क्या होगा? 52 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, आलसी। इनमें से कौन सा गुणवाचक विशेषण है? 53 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, नया। उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा? 54 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, उत्कृष्ट। दही शब्द क्या है? 55 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, पुल्लिंग है, दही पुल्लिंग है। स्त्री तत्व शब्द में कौन सा संज्ञा है? 56 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, भाववाचक संज्ञा है। उसके बाद इनमें से कौन सा भाववाचक संज्ञा है? 57 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, चिंता। आज गणित के अध्यापक ने कक्षा नहीं ली वाक्य में अर्थ के आधार पर वाक्य है। 58 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, निषेध वाचक वाक्य है। निम्नलिखित संज्ञा विशेषण जोड़ी में कौन सही नहीं है? 59 का 59 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, प्रांत प्रांतिक। निम्नलिखित में से परिमाण बोधक विशेषण है। 60 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, कम आमदनी, जो कि परिमाण बोधक विशेषण है। उसके बाद है गौशाला शब्द में कौन सा समास है? 61 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, तत्पुरुष समास है। कठपुतली में कौन सा समास है? 62 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, संबंध तत्पुरुष समास है। उसके बाद है निम्नलिखित में से एक कर्मधारय समास है। 63 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, भुजदंड। द्विगु समास का उदाहरण है। 64 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, त्रिभुवन, द्विगु समास का उदाहरण है। द्वंद्व समास की प्रमुख विशेषता है। 65 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, दोनों पद प्रधान होता है। 65 का उत्तर सी होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर।
जो व्यर्थ की बातें करता हो उसे क्या कहते हैं? 66 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, वाचाल कहते हैं। जो देखने में प्रिय लगता हो, 67 का आपका हो जाएगा प्रियदर्शी, जो देखने में प्रिय लगता है, जिसे कठिनाई से जीता जा सके। 68 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, दुर्येज। बचपन और जवानी के बीच की अवस्था क्या कहलाती है? 69 का आपका उत्तर आएगा सी, वयम संधि कहा जाता है। 69 का उत्तर। मोक्ष की इच्छा रखने वालों को क्या कहते हैं? 70 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, मुमुक्षु कहा जाता है। ज्ञान राशि के संचित कोष ही का नाम साहित्य है, यह उक्ति किस साहित्यकार की है? 71 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, महावीर प्रसाद द्विवेदी। उसके बाद एक खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? 72 का आपका उत्तर हो जाएगा श्री प्रिय प्रवास। वैदेही वनवास के लेखक कौन है? 73 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, अयोध्या सिंह उपाध्याय। उसके बाद है जयशंकर प्रसाद की कामायनी की भाषा कौन सी है? 74 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, खड़ी बोली। उसके बाद है आंसू है, 75 का आपका उत्तर डी, इनमें से कोई नहीं। उसके बाद है निराला की कविता राम की शक्ति पूजा पर किस रचना का सर्वाधिक प्रभाव है? 76 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, कृतिवास रामायण। कला और बूढ़ा चांद के लेखक कौन है? 77 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, सुमित्रा नंदन पंत है। उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। हिंदी काव्य की आधुनिक मीरा किसे कहा जाता है? 78 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, महादेवी वर्मा। चिदम्बरा के लेखक कौन है? 79 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, पंत है। अब बढ़ते हैं इसके नेक्स्ट प्रश्न की ओर। यह वीडियो सीरीज आप सभी को अगर अच्छा लग रहा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए। पंत की पहली रचना है, 80 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, गिरजे का घंटा। में गुलाब भूल मत गर पाई खुशबू रंगो आप, वाक्य पंक्तियों का संबंध है। 81 का आपका उत्तर हो जाएगा ये, प्रगतिवादी कविता से। 82 का है निम्नलिखित में से दिनकर की काव्य रचना नहीं है। 82 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, त्रिधारा। संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? 83 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, रामधारी सिंह दिनकर। उसके बाद है हारे को हरिनाम शीर्षक काव्य ग्रंथ के रचनाकार कौन है? 84 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, रामधारी सिंह दिनकर। प्रयोगवाद की जन्मदात्री पत्रिका है। 85 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, तार सप्तक। तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष है। 86 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, सन उन्नीस सौ तिरालीस। तार सप्तक का संबंध किस काव्यधारा से? 87 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, प्रयोगवाद से है। कुओनी नदी कविता संग्रह के कवि कौन है? 88 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। आत्महत्या के विरुद्ध कविता के कवि हैं। 89 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, रघुवीर सहाय कवि हैं। भवानी प्रसाद मिश्र की कविता किस सप्तक में है। नब्बे का आपका उत्तर हो जाएगा बी, दूसरा तार सप्तक। प्रेमचंद्र की मृत्यु हुई थी 91 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, 1936 में, यानी 1936 में हुई थी। मुंशी धनपत राय को प्रेमचंद्र नाम से सुशोभित करने वाले व्यक्ति का नाम है। 92 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, मुंशी दयानारायण। कवि धूमिल का पूरा नाम क्या था? 93 का आपका उत्तर हो जाएगा, 93 का आपका उत्तर होगा सी, सुदामा पांडे। इन मुसलमान हरिजन पर कोटिक हिंदू वार्य लिखने वाले कौन है? 94 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। समांतर कहानी आंदोलन किसने चलाया? 95 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, कमलेश्वर। उसके बाद है नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर इन प्रश्नों को उत्तर देना है, इन प्रश्नों का उत्तर देना है। सच्चे वीर अपने प्रेम के जोर से लोगों को सदा के लिए बांध देते हैं। वीरता की अभिव्यक्ति कई प्रकार से होती है। कभी लड़ लड़ने मरने से, खून बहाने से, लोक तलवार के सामने बलिदान करने से। ये आप सभी इसे पढ़ लीजिएगा स्क्रीनशॉट लगाकर। इसका क्वेश्चन का आंसर मैं करा दे रहा हूँ। इस गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक होगा। 96 का आपका उत्तर हो जाएगा बी, सच्ची वीरता। वीरता का संदेश क्या है? 97 का आपका उत्तर हो जाएगा सी, उद्देश्य के लिए सच्चाई पर चट्टान की तरह अटल रहना। वीरों की देवदार वृक्ष से तुलना की गई है क्योंकि दोनों। 98 का आपका उत्तर हो जाएगा डी, स्वयं पैदा होते हैं और बिना किसी के दूध पिलाए बढ़ते हैं। 98 का आपका उत्तर डी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा रूप वीरता का नहीं है? 99 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, क्रोध। उसके बाद है वीरता के विशेष लक्षण है। 100 का आपका उत्तर हो जाएगा ए, नयापन। यह वीडियो सीरीज अगर आप सभी को अच्छा लग रहा हो तो वीडियो पे अपना ज़्यादा से ज़्यादा अपना सपोर्ट दिखाइए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। लेटेस्ट अपडेट के लिए यहाँ पे सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी के लिए आप सभी के लिए मटेरियल प्रोवाइड कराया जाता है, तो एक बार ज़रूर चैनल पे विजिट कीजिए।